हेलो गाइस, आज का जो अपना टॉपिक रहेगा वो रहेगा क्रॉस स्लोप या camber. ठीक है, मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि क्रॉस स्लोप और camber हम क्यों पढ़ेंगे। तो क्रॉस स्लोप भी अपना एक जियोमेट्रिक डिज़ाइन है, उसी का पार्ट है। ठीक है, उसमें मैंने क्या बताया था, जियोमेट्रिक डिज़ाइन है, उसमें जो जियोमेट्रिक डिज़ाइन है वो चार पार्ट में डिवाइड है। कौन सा? एक तो साइड डिस्टेंस हो गया, क्रॉस स्लोप हो गया, हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट हो गया और वर्टिकल अलाइनमेंट हो गया। क्लियर? अब यहाँ क्रॉस स्लोप बोलो चाहे आप camber बोलो, ठीक है। उससे पहले मैं आपको बताता हूँ, अगर आपको मेरे ये चैनल पे आपको S S C J N और राजस्थान जे एन की प्रिपरेशन करनी है, स्टेट की किसी भी स्टेट की I N की प्रिपरेशन करनी है, साथ साथ गेट की भी होती रहेगी, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें एंड शेयर करें। ठीक है, मैं आपको यहाँ पे S S C J N का टेक्निकल के साथ नॉन टेक्निकल भी, जिसमें कि रीजनिंग आएगी, वो भी कवर करवाऊंगा और राजस्थान जे एन के लिए भी जी के भी कवर करवाऊंगा। ठीक है, अब बात करते हैं कि camber होता क्या है। ठीक है, अब camber क्या होता है कि जब हमारा रोड होता है उस पर क्या प्रोवाइड करवाया जाता है, एक स्लोप प्रोवाइड करवाया जाता है। ठीक है, स्लोप प्रोवाइड करवाया जाता है। वो स्लोप क्यों प्रोवाइड करवाया जाता है? ताकि जो बारिश हो हमारी तो उसका पानी क्या हो सके, ड्रेन ऑफ हो सके, ताकि रोड पर पानी रुके ना। ठीक है, तो इसी ही वजह से हम क्या प्रोवाइड करवाते हैं, क्रॉस स्लोप या camber हम प्रोवाइड करवाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो, जो camber है वो तीन तरह से प्रोवाइड करवाते हैं। ठीक है, या तीन टाइप के camber होते हैं, हम ऐसे भी बोल सकते हैं। ठीक है, जब स्ट्रेट camber होगा ना, वो कहाँ प्रोवाइड करवाएंगे, स्ट्रेट camber प्रोवाइड करवाते हैं अगर सीसी रोड हो हमारी, कहाँ पर, जैसे ये सीसी रोड सीमेंट कंक्रीट की रोड हो, वहाँ पर वो प्रेफर किया जाता है। ठीक है, ओके। अब आप बोलोगे कि सीसी रोड पे क्यों, क्यों वहाँ पे व्हीकल ज़्यादा स्पीड में तो होगा नहीं सीसी रोड पे। ठीक है, अब पैराबोलिक camber कहाँ प्रोवाइड किया जाएगा, फ्लेक्सिबल पेमेंट। फ्लेक्सिबल पेमेंट कौन सी, जैसे कि अपनी बिटुमिन की पेमेंट हुई वहाँ पर, वहाँ पर ये क्यों प्रोवाइड करवाया जाता है, ताकि जो फास्ट मूविंग व्हीकल है उसके लिए इस जो फ्रिक्शन की वैल्यू कम रहे, तो वहाँ पे ऐसा, ऐसा भी हम मान सकते हैं कि पैराबोलिक camber हम प्रोवाइड करवा सकते हैं। ठीक है, फास्ट मूविंग व्हीकल के लिए। ठीक है, और जो स्लो व्हीकल है वहाँ पे हम क्या प्रोवाइड करवा देंगे, ये स्ट्रेट camber। ठीक है, और एक होता है camber straight plus parabolic camber। अब बात करते हैं कि camber के डेरिवेशन की, camber होता है क्या है। ठीक है, जैसे कि हाँ मैं बात करता हूँ कि ये कि जो ये हमारी क्या है, रोड है, ये मेरी क्या है, रोड है, ओके। अब ये रोड की विड्थ मैंने क्या ले ली, इस रोड की विड्थ ले ली मैंने डब्लू, ठीक है। अब यहाँ पे हाइट पे मैंने क्या ले लिया, उसकी हाइट क्या ले ली मैंने, वाई ले ली, ठीक है, वाई ले ली। अब मैं स्लोप क्या ले रहा हूँ, उसका थीटा ले रहा हूँ या वन अपॉन एन ले रहा हूँ, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसका कंपोनेंट लेता हूँ, ठीक है, कंपोनेंट लेता हूँ कहाँ पर, इसके लिए मैं क्या कर देता हूँ, जो रोड की विड्थ है उसको हाफ कर देता हूँ, ठीक है। तो वो क्या हो जाएगा, base upon, sorry height upon क्या होता है, थीटा, स्लोप क्या होता है, tan theta base height upon base, ठीक है। तो मेरे क्या हो गया ये, ये मेरा क्या होगी, स्लोप की वैल्यू आ गई, क्लियर। ये हाइट कौन सी कि camber की, सॉरी हम जो रोड है उसकी हाइट कितनी प्रोवाइड करवा रहे हैं, वो क्या हो गई हमारी रोड की हाइट। और विड्थ क्या होगी, विड्थ होगी डब्ल्यू क्या होगा, रोड की विड्थ हो गई। स्लोप क्या, जो हम जो camber प्रोवाइड करवा रहे हैं वो कितना स्लोप को प्रोवाइड करवा रहे हैं वो हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं, बात करते हैं कि थीटा को मैंने क्या बताया था कि थीटा को जो टेन थीटा है उसको हम वन अपॉन या एन भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, उसको कन्वर्ट कर दिया वन अपॉन एन। अब बात करते हैं कि हमें दो प्रोवाइड कितना करवाना है, वो मैंने कितने डिस्टेंस पे करवाया, सॉरी हाइट पे कितने प्रोवाइड करवाना है वो निकालनी है। तो यहाँ पे जो है उसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके वाई निकाल लेता हूँ, तो वाई क्या हो जाएगा डब्ल्यू अपॉन टू वन। तो ये क्या होगा हमारा camber का डेरिवेशन होगा। तो मैंने क्या बताया कि camber हम क्यों प्रोवाइड करवाते हैं, camber इसलिए प्रोवाइड करवाते हैं ताकि जो रेन आए उसका वाटर को हम ड्रेन ऑफ कर सकें, ठीक है। यही हमारा क्या होगा camber का जो मेन कारण है प्रोवाइड करवाने का, वही यही होता है, ठीक है। अब बात करते हैं कि टाइप्स ऑफ पेमेंट, कि कौन-कौन सी टाइप्स की पेमेंट पे कौन-कौन सा camber हम प्रोवाइड करवाते हैं, क्लियर। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सीसी रोड, यहाँ पे मैंने क्या कर लिया, एक तो टाइप्स ऑफ पेमेंट ले लिया, camber ले लिया कि कौन सा camber कहाँ पर, अगर हैवी रेनफॉल में camber को डिवाइड कर दिया मैंने हैवी रेनफॉल और लो रेनफॉल में, क्लियर। अब यहाँ पे सीसी रोड है गया हमारे वहाँ पर, तो वहाँ पे मैं क्या प्रोवाइड करूँगा, टू परसेंट का हैवी रेनफॉल के लिए टू परसेंट camber प्रोवाइड करवाऊँगा, लो रेनफॉल के लिए one point seven percent provide करवाऊँगा। अब थीन बिटुमिन रोड के लिए two point five and two percent provide करवाऊँगा। अब जो राजस्थान स्टेट I N का पेपर था उसमें कन्वेंशनल एग्जाम, राजस्थान स्टेट के I N का पेपर कन्वेंशनल एग्जाम में उसने एग्जामिनर ने क्या पूछा था कि थीन बिटुमिन रोड है, बिटुमिन रोड है, उसके लिए पे camber की वैल्यू क्या होगी, कितने रेंज में होगी। तो ये क्वेश्चन यहाँ से बना है two point five percent to two percent. अगर हैवी रेनफॉल है तो वहाँ पे टू परसेंट लेंगे और लो रेनफॉल है तो ये, तो ये राजस्थान स्टेट I N में दो नंबर का क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो मैं बता रहा हूँ ये आपको बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा, जो मैं पढ़ाऊँगा वो सारा बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा। आपको एक एक चीज़ बताऊँगा, ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग पढ़ाऊँगा, इसके बाद में सॉइल इंजीनियरिंग पढ़ाऊँगा, फिर रीजनिंग कवर करवाऊँगा आपको, ठीक है। तो बहुत सारे सब्जेक्ट हैं वो मैं आपको क्लियर करवाता रहूँगा, ठीक है। अब बात करते हैं वाटर बॉन्ड मैकेडम, उसके लिए क्या करते हैं, हैवी रेनफॉल होगा वहाँ पर थ्री परसेंट लेंगे और लो रेनफॉल के लिए हम टू पॉइंट फाइव परसेंट लेंगे, ओके। अब अर्दन रोड है, अर्दन रोड के लिए फोर परसेंट लेंगे हैवी रेनफॉल के लिए, और जो लो रेनफॉल है उसके लिए क्या करते हैं थ्री परसेंट लेते हैं। तो ये आप याद रखिएगा कि जो पेमेंट है, डिफरेंट टाइप्स की जो पेमेंट है उनके लिए अलग अलग क्या प्रोवाइड करवा जाता है, camber प्रोवाइड करवा जाता है कि कौन कौन सा एरिया होता है, हैवी रेनफॉल एरिया है या लो रेनफॉल एरिया पे की, ठीक है। तो वहाँ पे कौन कौन सा कैसे कितने परसेंट का पेमेंट प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो ये S S C J N में बेसिक पूछ सकता है, बेसिक क्वेश्चन पूछ सकता है camber के बारे में, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, camber क्या होता है कि जो camber प्रोवाइड करवा जाता है ड्रेन ऑफ के लिए, वाटर का जो रेन का वाटर है उसको ड्रेन ऑफ करने के लिए प्रोवाइड करवाते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं जो camber हेड वो डिपेंड करता है पेमेंट एंड रेनफॉल इंटेंसिटी पे। वो कैसे, camber इसलिए डिपेंड करता है कि पेमेंट एंड रेनफॉल इंटेंसिटी पे कि पेमेंट किस टाइप का पेमेंट है और उसमें कौन कितना परसेंट हमें क्या देना है, camber देना है, ठीक है, मतलब स्लोप देना है, camber मतलब स्लोप, ओके। तो यहाँ पे इस वजह से पेमेंट पे डिपेंड करता है और रेनफॉल इंटेंसिटी पे इस वजह से डिपेंड करता है कि, कि जो रेनफॉल इंटेंसिटी कितना हो रहा है, मतलब हैवी रेनफॉल हो रही है, लो रेनफॉल हो रही है, कि हैवी रेनफॉल होगी तो हमें ज़्यादा परसेंटेज का क्या प्रोवाइड करवाना पड़ेगा, camber प्रोवाइड करवाना पड़ेगा। अगर लो रेनफॉल हो रही है तो हमें कम रेन जो इंटेंसिटी का क्या, सॉरी स्लोप का क्या प्रोवाइड करवाना पड़ेगा, camber प्रोवाइड करवाना पड़ेगा। तो मेनली camber किस पे डिपेंड करेगा, दो बातों पे डिपेंड करता है, कौन कौन सा, types of pavement and rainfall intensity. अब बात करते हैं कि camber जो, जो शोल्डर का camber है वो क्या होता है, शोल्डर का camber zero point five percent stiffer than होता है किससे, पेमेंट के camber से। मतलब अब मैं क्या बताना चाह रहा हूँ इस चीज़ में कि मेरा ये तो क्या हुआ, ये मेरा क्या हुआ शोल्डर, सो इस टाइप से होगा ना, ये मेरा कैरेज वे हुआ, ठीक है, ये मेरा क्या हुआ कैरेज वे हो गया, ठीक है, शोल्डर ये साइड में रहेगा, ठीक है। तो जो ये camber का जो सॉरी जो शोल्डर है उसका camber क्या होगा, zero point five percent steeper होगा, किससे, जो पेमेंट है उसके camber से स्टीपर होगा, ठीक है। तो ये बात भी camber की ध्यान रखने के लिए होती है, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो व्हीकल की according to IRC Indian Road Congress में मैक्सिमम विड्थ व्हीकल की होती है 2.44 मीटर। अब नेक्स्ट टर्म आता है यहाँ पे कर्व, कि कर्व क्या होता है, ठीक है। कर्व क्या होता है कि ये एक बाउंड्री होती है, ठीक है, किसके बीच में, shoulder put shoulder and pavement के बीच में, ठीक है। तो यही क्या होता है हमारा कर्व होता है। कैसे, कि जैसे कि मैं मान लूँ ये मेरा पेमेंट है, ये मेरा पेमेंट है, पास में ये सोल्ड, ये कर्व से मैंने क्या कर दिया, उसको डिवाइड कर दिया, यहाँ पे शोल्डर हो गया, ठीक है। तो यही होता है हमारा क्या होता है, कर्व, मतलब वो उठा हुआ। कभी अब आपने देखा होगा कि जो रोड पे जाते हैं तो उठा बा, जो उठा हुआ पार्ट होता है, मतलब पत्थर का सा जो पार्ट होता है वही हमारा क्या होता है, camber होता है, क्लियर। तो सॉरी कर्व होता है, ठीक है। तो अब याद रहेगा कि कर्व क्या होता है, कि ये कर्व क्या होती है, बाउंड्री होती है किस किस के बीच में, पेमेंट एंड शोल्डर या फुटपाथ के बीच में, ओके। तो अब यहाँ पे तीन टाइप के क्या होते हैं, camber होते हैं, ठीक है। कोई के कौन कौन से टाइप के camber होते हैं, एक लो माउंटेबल कर्व होता है, क्या सॉरी camber नहीं कर्व, उसकी हाइट होती है टेन सेंटीमीटर। ये भी आपको पूछ सकता है एस एस सी जेई में, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। और एक होता है सेमी बैरियर कर्व, ओके, तो जिसकी हाइट होती है फिफ्टीन सेंटीमीटर। अब और एक होता है बैरियर या नॉन माउंट कर्व, ठीक है, जिसकी हाइट होती है कितनी, ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है। तो आप क्या बताएँगे कि कर्व क्या होता है, कि ये बाउंड्री होती है किस किस बीच में, पेमेंट एंड शोल्डर के बीच में या फुटपाथ के बीच में, और ये तीन टाइप के क्या होते हैं, कर्व होते हैं, ठीक है। Low mountable curve, semi barrier curve और ये बैरियर कर्व, ठीक है। अब बात करते हैं कि रोड मार्जिन्स के बारे में, कि जो हमारी रोड बना दी हमने तो उसके मार्जिन्स की, उसकी मार्जिन्स क्या क्या होती हैं, ठीक है। अब जो camber है उसकी मैक्सिमम विड्थ लेते हैं वो 2.5 मीटर लेते हैं, ठीक है, अकॉर्डिंग टू आईआरसी, ओके। अब मैं मैं क्या बताना चाह रहा हूँ यहाँ पे, जो मैंने क्या बोला कि अभी आगे बताऊँगा कि जो पेमेंट की विड्थ होती है वो हम कितनी कितनी लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ जो पेमेंट है वो विद विदाउट जो विदाउट कर्व है वो होती है सेवन मीटर। क्या पेमेंट की जो विड्थ होती है वो विदाउट कर्व होती है सेवन मीटर, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ से यहाँ से लेकर यहाँ से यहाँ तक कितनी है, सेवन मीटर है, किसकी, पेमेंट की विड्थ। बाद में यहाँ क्या कर दिया, इस साइड में शोल्डर हो गया, इस साइड में शोल्डर हो गया, तो two point five, two point five क्या हो गया, ट्वेल्व मीटर क्या हो गया हमारा रोड वे, जिस पर क्या चलता है हमारा व्हीकल चलता है और एक साइड में व्हीकल चलता है, ठीक है। ये हो गई हमारी क्या, कैरेज वे। कैरेज वे तो कौन सा होगा, जहाँ पर मेनली व्हीकल चलते हुए, ये ये तो हमारा क्या होगा, कैरेज वे। अब रोड वे क्या होगा, जिसमें मतलब क्या इंक्लूड हो, शोल्डर भी इंक्लूड हो और कैरेज वे भी इंक्लूड हो। शोल्डर किस लिए, कि जो ताकि फुटपाथ पे जो इमरजेंसी वर्क के लिए हम यूज़ करते हैं। शोल्डर क्या होता है, ये भी एक रोड ही होती है, ठीक है, जो कि रफर होती है, किससे रफर देन किससे होती है, पेमेंट से रफर होती है शोल्डर, ठीक है। तो उस पर क्या करते हैं, इमरजेंसी वर्क के लिए हम क्या गाड़ी चला सकते हैं या हम व्हीकल को खड़ा कर सकते हैं थोड़ी देर के लिए, वही हमारी क्या होगी, शोल्डर होगा, ओके। अब बात करते हैं जो मार्जिन रोड बाउंड्री होनी चाहिए उसकी विड्थ कितनी होती है, रोड बाउंड्री की होती है 45 मीटर, जिसमें क्या होता है कि रोड को आगे एक्सटेंड भी कर सकते हैं किसमें, इन फ्यूचर में, या उसको ही बोला जाता है हमारा रोड बाउंड्री से जो से जो डिस्टेंस होगी वही हमारी क्या होगी, राइट ऑफ वे या लैंड विड्थ की। आगे एक्सटेंशन करेंगे तब, मतलब इस बाउंड्री के बीच में कोई भी कंस्ट्रक्शन तो होगा नहीं, ओके, कोई भी कंस्ट्रक्शन नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये क्या होगा, रोड बाउंड्री और बिल्डिंग बिल्डिंग लाइन, ठीक है। यहाँ पर यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर कोई भी कंस्ट्रक्शन तो नहीं होगा, ओके, कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे हम खेती कर सकते हैं अगर परमिशन होगी तभी, इस बाउंड्री पे। यहाँ पे क्या होगा, हम खेती कर सकते हैं एग्रीकल्चर का, लेकिन अगर हमारे पास परमिशन होगी तभी कर पाएंगे, नहीं नहीं कर पाएंगे, ठीक है। कोई भी कंस्ट्रक्शन तो यहाँ पे अलाउ नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या होगी, हमारी बिल्डिंग बाउंड्री होगी, ओके। तो आज के लिए इतना ही सफिशियंट है, ठीक है। अगला जो मैं लेक्चर लेके आऊँगा उसमें क्या करवाऊँगा, जो शोल्डर होगा उसके बारे में बताऊंगा, ट्रैक क्या होते हैं उसके बारे में बताऊंगा, ठीक है। फिर हम क्या स्टार्ट करेंगे, या तो फिर हम जो एक्स्ट्रा वाइडनिंग है उस टॉपिक को स्टार्ट करूंगा, या फिर एक्स्ट्रा वाइडनिंग को करूंगा, फिर उसमें मैं ट्रांजिशन कर्व भी कंप्लीट करवा दूंगा। ट्रांजिशन कर्व के बाद में हमारा चलेगा हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल अलाइनमेंट, ठीक है। तो हमारा वहाँ पे क्या प्रोवाइड, जो फर्स्ट पार्ट है किसका, ज्योमेट्रिक डिज़ाइन का, वो कंप्लीट हो जाएगा किसमें, ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग में, जहाँ से बहुत से क्वेश्चन बनते हैं किसमें, गेट एग्जाम में और अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में। तो आज के सेशन में मेरा इतना ही, आगे चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेक्शन में, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, मैं आपको कंटिन्यू टाइम टू टाइम क्या प्रोवाइड करवाता रहूँगा, वीडियो प्रोवाइड करवाता रहूँगा। तो ओके, आज के लिए बाय बाय।